गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, मैं आपके संस्कृत की टीचर Usha Kiran. आज मैं आप लोगों के सामने पार्ट टू लेकर उपस्थित हुई हूँ, जिसका शीर्षक है Asmakam deshah। इसमें हम लोग सबसे पहले एक एक लाइन का संस्कृत का हिंदी जानेंगे कि किस लाइन का क्या हिंदी है। तो आप लोग अपनी अपनी बुक को निकाल लीजिए और ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए। तो शुरुआत करते हैं। भारतम Asmakam deshah अस्ति। भारत हमारा देश है। वयम तस्य नागरिका, और वयम माने हम लोग उसके नागरिक हैं। अयम गर्वस्य विषयः अस्ति, यह गर्व का विषय है। Asmakam deshah आर्यावर्त, भारतवर्षम, इंडिया, हिंदुस्तान चतुर्भिः नाम भी प्रसिद्ध। Asmakam deshah माने हमारा देश, आर्यावर्त, भारतवर्ष, इंडिया, हिंदुस्तान, इन चार नामों से प्रसिद्ध है। सांप्रतम अस्य भारतम नाम स्वीकृतम, और इस समय या आजकल इसका भारत नाम स्वीकार किया गया है या भारत नाम प्रचलित है। भरत नामना त्रयः महापुरुषा अस्मिन् देशे अभवन्। भरत नाम के त्रयः महापुरुषा माने तीन महापुरुष इस देश में हुए थे। तेषु एकः दुष्यन्तस्य पुत्र भरतः आसीत्। उनमें से एक दुष्यंत के पुत्र भरत थे। तेन एव नामना अस्य देशस्य नाम भारत अभवत्। उन्हीं के नाम पर इस देश का नाम भारत पड़ा। प्रजानां भरणात् अपि भारतः उच्यते। प्रजानां भरणात् यानी प्रजा का भरणात् माने पालन पोषण करने के कारण भी इसका नाम भारत पड़ा। तो बच्चों, इस देश का नाम भारत कैसे पड़ा? एक तो दुष्यंत के पुत्र भरत के नाम पर इस देश का नाम भारत पड़ा, और दूसरा कहा जा सकता है कि प्रजा का भरण पोषण करने के कारण भी इस देश का नाम भारत पड़ा। अयम पुरा स्वर्ग तुल्य आसीत्। यह देश पहले स्वर्ग तुल्य माने स्वर्ग के समान था। देवाः अपि अस्मिन् जन्म लब्धुम स्पृहयन्ति स्म, और देवता भी यहाँ जन्म लेने की इच्छा रखते थे।
Asmakam deshah विश्वगुरुपदे सुशोभितः अस्ति। हमारा देश विश्वगुरु के पद पर सुशोभित है। विश्वस्य प्राचीनतमाः ग्रन्थाः वेदाः भारतस्य एव सन्ति। विश्व के प्राचीनतमाः ग्रंथा माने सबसे प्राचीन ग्रंथ वेद भारत के ही हैं। तेषु ज्ञान विज्ञानम कला संस्कृति निहिता। उनमें यानी इन वेदों में ज्ञान, विज्ञान, कला, संस्कृति निहित है। अस्य संस्कृति प्राचीनतमा सर्वोत्तमा च अस्ति। इसकी संस्कृति प्राचीनतमा माने सबसे प्राचीन और सर्वोत्तमा माने सबसे उत्तम है। वसुधैव कुटुंबकम इति घोषः अस्य संस्कृतेः एव भावना अस्ति। वसुधैव कुटुंबकम यानी पूरी पृथ्वी ही कुटुंबकम यानी परिवार की तरह है, ऐसा नारा इस संस्कृति की ही भावना है। प्राचीन काले अयं देशः प्राकृतिक संपदा सुसंपन्न आसीत्। प्राचीन काल में यह देश प्राकृतिक संपदा से सुसंपन्न देश था। अतः सोने की चिड़िया नामना अपि प्रसिद्धा आसीत्। इसलिए यह सोने की चिड़िया नाम से भी प्रसिद्ध था। बच्चों, इस देश का को पहले सोने की चिड़िया कहा जाता था, क्योंकि यह हमारा जो देश था वह प्राकृतिक संपदा से बहुत ज़्यादा संपन्न था, इसीलिए इसका नाम सोने की चिड़िया पड़ा था। भारतस्य उत्तर दिशि पर्वतराज हिमालय मुकुटमणि इव शोभते। भारत के उत्तर दिशा में पर्वतराज हिमालय मुकुटमणि की तरह सुशोभित होता है। अस्य दक्षिणे जलनिधि अनवरतम अस्य पादम प्रक्षालयति। अस्य दक्षिणे माने इसके दक्षिण में जलनिधि माने समुद्र, अनवरतम माने लगातार, अस्य पादम प्रक्षालयति माने इसके चरणों को धोता रहता है। हिमालय शत्रुभ्यः देशस्य रक्षां करोति। हिमालय शत्रुओं से देश की रक्षा करता है। अस्य पर्वतस्य शिखराणि हिमैः आच्छादितानि सन्ति, अतः हिमालय नाम अभवत्। अस्य पर्वतस्य शिखराणि माने इस पर्वत की चोटियां हिमैः माने बर्फ से आच्छादितानि सन्ति माने ढकी हुई रहती हैं, अतः हिमालय नाम अभवत्, इसलिए इसका नाम हिमालय पड़ा। हिमालय का मतलब ही होता है बच्चों हिम का आलय, मतलब हिम कहते हैं बर्फ को, आलय कहते हैं घर को।
यानी बर्फ का घर। चूंकि हिमालय पर्वत जो है वह सालों बर्फ से ढका हुआ रहता है, इसकी चोटियां ढकी रहती हैं बर्फ से, इसीलिए इसका नाम हिमालय पड़ा। हिमालयात अनेकाः नद्यः उद्भवन्ति। हिमालय से अनेक नदियां उत्पन्न होती हैं। देशस्य विशाल भूभागं च सस्य श्यामलं कुर्वन्ति, और देश के एक बड़े भूभाग को हरा भरा बनाती हैं। क्योंकि ये, ये जो नदियां हिमालय से बहुत सी नदियां निकलती हैं और ये नदियां जो निकलती हैं, इन नदियों के जल से हमारा एक विशाल भूभाग सिंचित होता है, जिसके कारण कि हमारा देश जो है हरा भरा बनता है, हमारी फसलें अच्छी उत्पन्न होती हैं। Asmakam deshah धर्मनिरपेक्षः देशः अस्ति। हमारा देश धर्मनिरपेक्ष देश है। अस्मिन् अनेक धर्मानां जनाः परस्परं मैत्रीभावेन निवसन्ति। इस देश में अनेक धर्मों के लोग परस्परम माने आपस में, मैत्री भावेन माने मैत्री भाव से मित्रता पूर्वक निवसन्ति माने रहते हैं। <clears throat> हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, सिख आदि एक वाटिकाया विभिन्न वर्णानां पुष्पाणि इव सन्ति। हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, सिख आदि एक ही बगीचे के विभिन्न वर्णानाम माने विभिन्न रंगों के पुष्पाणि इव सन्ति फूलों की तरह हैं। अयं देशः अनेकेषां महर्षीणां महापुरुषाणां महावीराणां च जन्मभूमि अस्ति। यह देश अनेकों महर्षियों, महापुरुषों और महावीरों की जन्मभूमि है। तो बच्चों, इस तरह से आज हम लोगों ने पाठ दो का जो हिंदी है इसे आप लोगों को मैंने समझाया। आप लोग इस वीडियो के माध्यम से बार-बार अपनी बुक को सामने रखिएगा और एक-एक लाइन का ध्यान से अर्थ समझने की कोशिश कीजिएगा। मैं जल्द ही अगले वीडियो में इस पाठ का प्रश्न उत्तर लेकर आप लोगों के सामने उपस्थित होंगी। तब तक के लिए बच्चों धन्यवाद। जय हिंद।